अभी इतनी तारीफ मत करो, DAHEJ की बात भी तो करनी है।
बेटा आप कितना पढ़ाई लिखे हो?
अंकल मैं ग्रेजुएशन कर रही हूँ और साथ में इंटर्नशिप भी कर रही हूँ।
क्या बात है, वाह।
और बहन जी ग्रेजुएशन कंप्लीट होते ही अच्छी जॉब लग जाएगी बिटिया की।
देखिए बहन जी, मैं ऐसी बहू चाहती हूँ जो घर का सारा काम कर सके, खाना बना सके। अरे जॉब का क्या है, वो तो शादी के बाद छोड़ देना, पर घर का ख्याल रखना जरूरी है।
बिटिया को सब आता है बहन जी।
वैसे आपकी सैलरी कितनी है?
जी अभी ट्वेंटी थाउजेंड है, ग्रेजुएशन के बाद फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगी।
बस इतनी कम? इतने से हमारा क्या होगा?
<laughs> वैसे भाई साहब लड़की की सैलरी थोड़ी कम है।
अरे भाई साहब, मेरा बेटा तो एक हफ्ते में ही इतना उड़ा देता है। <laughs>
लेकिन संदन जी बेटी की सैलरी जरूर बढ़ेगी।
अरे भाई साहब अभी समधन जी मत बोलिए, अभी हमारा रिश्ता जुड़ा ही कहाँ है।
सुनो, लड़की की सैलरी लड़के से ज़्यादा है, रिश्ता अच्छा है, लड़की भी अच्छी है।
अरे आप चुप रहिए, थोड़ा इंतजार कराएंगे तभी तो DAHEJ अच्छा मिलेगा।
हाँ।
बहन जी शिकायत का कोई मौका नहीं देगी बिटिया आपको।
शादी के बाद आप मेरे मॉम डैड का ख्याल तो रख पाएंगे ना?
ये भी कोई कहने वाली बात है? बहू के लिए सास सास नहीं होती, माँ होती है। मैं आंटी जी का अच्छे से ख्याल रखूंगी।
अच्छा अच्छा, ज़्यादा भाषण मत दो। ये बताओ तुम्हें खाना वाना बनाना आता है ना?
हाँ हाँ बहन जी, बिटिया सब बना लेती है।
देखिए बहन जी, हमारे यहाँ खाने के सब बहुत शौकीन हैं, रोज़ इनको नई नई डिशेस खाने के लिए चाहिए। इसलिए मैं ऐसी बहू चाहती हूँ जो घर का खाना अच्छे से बना सके, घर का ख्याल रख सके, घर का सारा काम कर सके। अरे पढ़ाई वढ़ाई चाहे करे या ना करे, लेकिन घर का काम होना बहुत ज़रूरी है।
आंटी आप फिक्र मत करिए, मैं घर की अच्छे से केयर करूँगी। पर सॉरी, मेरे लिए स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है।
देखो तो कितनी जबान लड़ा रही है ये लड़की।
भाई साहब अभी इसका ये हालत तो शादी के बाद क्या करेगी?
नहीं नहीं संदन जी, बेटी को पढ़ाई पसंद है।
पसंद है तो क्या हुआ, मेरे मॉम डैड को जो नहीं पसंद वो ये नहीं कर सकती।
सॉरी, अब शादी के लिए लड़की ढूंढ रहे हैं या नौकरानी?
देखो तो कितनी बदतमीज है ये लड़की, कैसे जबान चलाती है। हम चाहें तो अभी के अभी ये रिश्ता कैंसिल कर दें।
अरे ओ भगवान, ऐसा घर नहीं मिलेगा दोबारा। हम्म सैलरी अच्छी है इसकी, और अपना लड़का तो कोई काम करता नहीं है। अरे इसकी सैलरी से अपने घर का खर्चा चला लेंगे, समझा करो बात को।
अरे तुम अभी चुप रहो, मुझे थोड़ा भाव खाने दो ताकि DAHEJ मिले। अरे थोड़ी देर इनकी इंसल्ट करके मैं हाँ कर दूंगी।
आप लोगों का स्टैंडर्ड हम लोगों से बहुत कम है। अरे society में हमारा बोलबाला है, समझते क्या है आप?
और इनके कपड़े तो देखो, ऐसे लगता है किसी सस्ती लोकल शॉप से लिए हैं, और हम लोग ब्रांडेड कपड़े पहनते हैं, ब्रांडेड।
हाँ।
जी तो चाहता है कि मैं आपकी लड़की से रिश्ता तोड़ दूं, पर मुझे आपकी बेटी के ऊपर ना तरस आ रहा है कि अगर हमने रिश्ता तोड़ दिया तो इस बेचारी के साथ कौन शादी करेगा है?
हम्म,
<laughs>
हाँ ठीक है, अब DAHEJ की बात करते हैं। देखिए, हमें अपने बेटे के लिए चालीस लाख रुपए चाहिए ताकि वो अपनी कंपनी में लगा सके।
चालीस लाख? बहन जी इतना तो हमारे पास नहीं है, ये हम नहीं कर सकेंगे।
एक मिनट मम्मा, ये DAHEJ की बात कहाँ से आ गई? आपने मुझे पढ़ाया है वही काफ़ी है।
अरे बेटा, DAHEJ नहीं, ये हम तुम्हें संभालने के लिए ले रहे हैं पैसे।
हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं, हमने बड़ी मुश्किल से अपनी बेटी को पढ़ाया है।
हाँ हाँ, वो तो पता लग ही रहा है ना तुम्हारी बेटी की तमीज देखकर। अरे पैसे नहीं थे तो हम रईस लोगों को बुलाया किस लिए यहाँ पे? अरे तुम मिडिल क्लास लोग ना हम लोग का स्टैंडर्ड कभी नहीं समझ पाओगे। सोच लो, अगर ये शादी ये रिश्ता हमने कैंसिल कर दिया तो सोच लो एक बार फिर से।
बस बहुत हो गया, बहुत बेइज्जती कर ली आपने मेरे maa baap की।
बड़ी बदतमीज है ये लड़की, ये रिश्ता हम अभी कैंसिल करते हैं।
ये रिश्ता आप क्या कैंसिल करेंगी? आपके इस बेटे को तो ना मैं ही रिजेक्ट करती हूँ।
हाँ
शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। जो लोग आपको अपनी बेटी देते हैं उनके लिए वो इतनी अनमोल होती है, आप उन्हीं से DAHEJ लेते हैं। नहीं जाना मुझे ऐसे घर में जहां रिश्तों को पैसों के नाम पे तोला जाता है, बहू को बहू नहीं नौकरानी समझा जाता है।
अरे बेटा तुम तो खामखा नाराज होने लगी। देखो रिश्ता तो हमने करना है, अब चालीस नहीं बीस में ही काम चला लेंगे भाई, इतना तो चलता है ना। हाँ?
अरे आपने सुना नहीं, मेरी बिटिया ने आपके बेटे को रिजेक्ट कर दिया।
<laughs> समधन जी आप भी नाराज होने लगी। चलिए एक काम करते हैं, बीस भी नहीं पंद्रह में फिक्स करते हैं।
हाँ हाँ,
देखिए ना, आपकी बेटी हम जैसे रईस खानदान में आएगी तो आपकी भी इज्जत बढ़ेगी ना। बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी?
हमारी इज्जत DAHEJ देने से नहीं, DAHEJ के खिलाफ आवाज उठाने से बढ़ेगी।
पर बेटा मेरी बात तो सुनो।
माफ कीजिए, आपने सुना नहीं बिटिया ने क्या कहा? वो रहा दरवाजा, गेट आउट।
हो गया, करा ली बेइज्जती, अब चलो।
इस वीडियो को आप अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें, फैमिली के साथ शेयर करें, क्योंकि इसमें जो मैसेज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जल्दी से शेयर कीजिए। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी स्टोरी हमारे वीडियोज़ में आए तो आप लोग अपनी स्टोरी मुझे इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं एक अच्छे से मॉरल के साथ, या कमेंट में भी बता सकते हैं मॉरल के साथ, ताकि उस पर हम अच्छी सी वीडियो बना सके और लोगों तक पहुंचा सके। अगर आपकी स्टोरी है दम तो भेजिए जल्दी से, हमारी टीम उस पर वीडियो बनाएगी। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे फेसबुक को फॉलो करें। हमेशा ऐसे मुस्कुराते रहे, खुश रहे। Thank you.